हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Study with Gyan Prakash में। आज 10 फरवरी है। देखिए फ्रेंड्स, कल हमने आपसे डिस्कस किया था कि हाल ही में फोर्ब्स की जो रियल टाइम बिलियनियर इंडेक्स है उसमें मुकेश अंबानी को पीछे छोड़ते हुए गौतम अडानी आगे निकल गए थे। लेकिन आज हालात बदल गए हैं और कहा जाता है ना कि इस दुनिया में कुछ भी अस्थाई नहीं है, सब कुछ बदलता रहता है। तो पहला क्वेश्चन है कि 9 फरवरी 2022 को फोर्ब्स की जो रियल टाइम बिलियनियर इंडेक्स है उसके मुताबिक एशिया के सबसे धनवान व्यक्ति कौन बन गए हैं? फिर से मुकेश अंबानी, यानी कि ऑप्शन बी इसका बिल्कुल करेक्ट है। तो गौतम अडानी और मुकेश अंबानी में चूहे बिल्ली का खेल चलता रहता है, कभी कोई आगे तो कभी कोई आगे। फिलहाल अभी जो लेटेस्ट आंकड़े हैं उसके मुताबिक मुकेश अंबानी फिर से एशिया के सबसे धनवान व्यक्ति बन गए हैं। तो सही जवाब इसका ऑप्शन बी हुआ। अभी आपने देखा होगा ये जो फोर्ब्स पत्रिका की कटिंग है और ये 6 फरवरी की कटिंग है, जब इंडियन बिलियनियर गौतम अडानी जो थे वो एशिया के सबसे रिचेस्ट पर्सन बने थे। लेकिन आज की जो, आज की जो स्थिति है उसके मुताबिक मुकेश अंबानी फिर से वापस आ गए हैं दुनिया के सबसे धनी व्यक्ति की सीट पर। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर 9 फरवरी 2022 तक Mukesh Ambani Bloomberg billionaire index की वैश्विक सूची में 89.2 बिलियन डॉलर की कुल संपत्ति के साथ 10वें स्थान पर आ गए हैं। देखिए, दुनिया में 10वें स्थान पर हैं, एशिया में पहले स्थान पर हैं। ठीक है, गौतम अडानी की जो कुल संपत्ति है ये है 86.3 अरब डॉलर। वहीं पर अगर देखा जाए मुकेश अंबानी की जो संपत्ति है वो 89.2 बिलियन डॉलर है। वैश्विक सूची में मुकेश अंबानी 10वें स्थान पर और गौतम अडानी 11वें स्थान पर हैं। वैश्विक सूची में पहले स्थान पर हैं एलन मस्क। कितना धन है उनके पास? 238 billion US dollar. Jeff Bezos दूसरे स्थान पर हैं 186 बिलियन यूएस डॉलर के साथ, और बर्नार्ड आर्नॉल्ट ये 166 बिलियन डॉलर के साथ तीसरे स्थान पर हैं। बिल गेट्स चौथे स्थान पर हैं, 129 बिलियन डॉलर है। और लैरी पेज, ठीक है, 124 बिलियन के साथ, यानी कि गूगल के जो मालिक हैं लैरी पेज, ये दुनिया के सबसे पांचवें सबसे सबसे धनी व्यक्ति हैं। तो ये सूची आप देख रहे हैं, हालांकि इसमें बदलाव हो सकता है, थोड़ी देर बाद ही हो जाए। ये एक अस्थायी सूची है, लेकिन यही हैं दुनिया के सबसे अमीर लोग जो क्रमशः एक दूसरे से आगे पीछे होते रहते हैं। ऑस्कर 2022 के सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के तौर पर किसे नामित किया गया है? तो बेनेडिक्ट कम्बरबैच, एंड्रयू गारफील्ड और विल स्मिथ। तो फिलहाल यहाँ पर तो तीनों लोग हैं, लेकिन इसमें कुछ नाम और भी हैं। कौन कौन से नाम हैं? देखिए फ्रेंड्स, बेनेडिक्ट कम्बरबैच को द पावर ऑफ डॉग के लिए, एंड्रयू गारफील्ड को टिक टिक बूम के लिए, विल स्मिथ को किंग रिचर्ड फिल्म के लिए, डेंजल वाशिंगटन को द ट्रेजेडी ऑफ मैकबेथ के लिए और हॉवियर बर्डेम को बीइंग the Ricardos के लिए ऑस्कर 2022 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के तौर पर नामित किया गया है। तो अभी फिलहाल पता चलेगा बाद में कि बेस्ट एक्टर चुना कौन गया। और आपको बता दें कि 2022 में जो ऑस्कर अवार्ड होंगे, एकेडमी अवार्ड इसे कहते हैं, उनका जो क्रम होगा वो नाइन्टी फोर्थ होगा, ठीक है। और मंगलवार की शाम 8 जनवरी को एकेडमी अवार्ड के आधिकारिक ट्विटर अकाउंट पर नाइन्टी फोर्थ एकेडमी अवार्ड यानी कि ऑस्कर पुरस्कार 2022 के नॉमिनेशन की घोषणा हो चुकी है। भारत की बात करें तो इस साल दो फिल्में गई थी, जय भीम और मरक्कर, दोनों फिलहाल ऑस्कर की लिस्ट से बाहर हो गई हैं, यानी कि कोई भी भारतीय फिल्म फाइनल लिस्ट में इस बार नहीं है। आईपीएल की नई फ्रेंचाइजी अहमदाबाद की टीम का नाम क्या होगा? आपने देखा है कि हाल ही में यानी कि 2022 में दो नई आईपीएल टीमों की घोषणा की गई थी। एक टीम अहमदाबाद की है और इसका नाम दिया गया है Gujarat Titans. Option C correct है। और यहाँ पर गुजरात टाइटंस का जो ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है उस पर लिखा गया शुभ आरंभ गुजरात टाइटंस, ठीक है। और लखनऊ की जो टीम है उसको क्या नाम, क्या नाम दिया गया है? लखनऊ सुपर जायंट्स। तो फ्रेंड्स अब कुल मिला के देखा जाए तो आईपीएल जो 2022 में होंगे उसमें कुल 10 टीमें होंगी। अक्टूबर 2021 में इरेलिया कंपनी प्राइवेट लिमिटेड ने 5625 करोड़ में अहमदाबाद की जो टीम है उसकी नीलामी जीती थी और इसका नाम याद रखिएगा गुजरात टाइटंस। अभी लोगो जो है नहीं बना है गुजरात टाइटंस का, लोगो जल्दी जारी होगा। और गुजरात टाइटंस के जो कप्तान होंगे वो कौन बनेंगे? हार्दिक पांड्या बनेंगे। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के नए निदेशक कौन बने हैं? तो यहाँ पर जो विकल्प है उसमें सही जवाब हो जाएगा option B, doctor Unnikrishnan Nair जो हैं ये विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के नए निदेशक बनाए गए हैं। देखिए फ्रेंड्स, वैज्ञानिक और प्रक्षेपण यान विशेषज्ञ डॉक्टर एस उन्नीकृष्णन नायर विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के नए निदेशक बने हैं। और यहाँ पर V S S C, V S S C Vikram Sarabhai space centre भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो का एक प्रमुख संस्थान है और ये जो संस्थान है ये उपग्रह कार्यक्रमों के लिए रॉकेट और अंतरिक्ष वाहनों में माहिर है। डॉक्टर उन्नीकृष्णन नायर ये किसकी जगह लेंगे? ये सोमनाथ की जगह लेंगे। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र की स्थापना 21 नवंबर उन्नीस को हुई थी और विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र मूल का जो मूल संगठन है वो इसरो है। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र ये कहाँ पर स्थित है? केरल के तिरुवनंतपुरम में।
अब यहाँ पर मैं बात करूंगा कुछ महत्वपूर्ण नियुक्तियों के बारे में। दिनेश प्रसाद सकलानी को निदेशक बनाया गया है एनसीईआरटी का। यम जगदीश कुमार बने हैं अध्यक्ष कहाँ के? यूजीसी के। सोनाली सिंह भारत की नई लेखा महानियंत्रक बनाई गई हैं, भारत की नई सीजीए। और श्रीनिवास मूर्ति डीआरडीएल, ये डीआरडीओ के अंतर्गत ही आता है, डीआरडीओ के अंतर्गत डीआरडीएल, उसके निदेशक बने हैं। मदन मोहन त्रिपाठी को बनाया गया है नाइलिट का महानिदेशक और विनय कुमार त्रिपाठी को बनाया गया अध्यक्ष रेलवे बोर्ड। सेल्सफोर्स द्वारा जारी ग्लोबल डिजिटल स्किल्स सूचकांक 2022 में भारत को 100 में कितने मार्क मिले हैं? ग्लोबल डिजिटल स्किल्स सूचकांक 2022 भारत को मिले हैं सिक्सटी थर्ड, यानी कि विकल्प बी हमारा यहाँ पर करेक्ट है। सेल्सफोर्स द्वारा जारी ग्लोबल डिजिटल स्किल्स सूचकांक 2022 में भारत को 100 में तिरसठ अंक मिले हैं और इस सूचकांक के लिए 19 देशों के 23,000 श्रमिकों पर सर्वेक्षण किया गया। इस रिपोर्ट को जारी कौन किया है? सेल्सफोर्स ने, जिसका मुख्यालय कैलिफोर्निया में है, अमेरिका में। अब यहाँ पर कुछ बिंदुओं को हम रिवाइज कर लेते हैं, जैसे कि भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक, करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 2021, डेनमार्क और न्यूजीलैंड ये टॉप पर है, भारत का स्थान रहा 85। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 जारी हुआ था अभी हाल ही में, भारत की रैंक कितनी है? 83rd। ब्रांड फाइनेंस द्वारा जारी ब्रांड वैल्यूएशन रिपोर्ट 2021 में एलआईसी को दुनिया में 10वां स्थान मिला है। पहला स्थान मिला है किसको? पिंग एन इंश्योरेंस कंपनी को, जो कि कहाँ की है? चाइना की है। टेनिस टूर्नामेंट टाटा ओपन 2022 पुरुष युगल का खिताब किसने जीता है? टेनिस टूर्नामेंट टाटा ओपन 2022 का पुरुष युगल का खिताब जीत लिया है किसने? सोमदेव वर्मन और रोहन बोपन्ना ने, यानी कि इसका जो सही जवाब है क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी नहीं दोस्तों, सही जवाब ऑप्शन ए है, राजकुमार रामनाथन और रोहन बोपन्ना। तो फ्रेंड्स ये तस्वीर आप यहाँ पर देख सकते हैं, रोहन बोपन्ना और राजकुमार रामनाथन ने ऑस्ट्रेलिया के ल्यूक सेविले और जॉन पैट्रिक को हराकर 2-1 से टेनिस टूर्नामेंट टाटा ओपन 2022, जिसका आयोजन कहाँ पर हुआ? महाराष्ट्र में, तो पुरुष युगल का खिताब जीत लिया है। आपको याद होगा कि भी हाल ही में ऑस्ट्रेलियन ओपन संपन्न हुआ था, जिसमें पुरुष एकल का खिताब जीता था राफेल नडाल ने। ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 में महिला एकल का खिताब जीता था एस्ले बार्टी ने। सिडनी में टेनिस क्लासिक टूर्नामेंट हुआ 2022 में, विजेता कौन बने? असलान करात्सेव। अब राफेल नडाल की बात हो रही है तो याद रखना कि मेलबर्न समरसेट टेनिस टूर्नामेंट को भी राफेल नडाल नहीं जीता है और ये आयोजन भी ऑस्ट्रेलिया में ही हुआ था। और देखो ये समरसेट है ना, तो ये समरसेट ऑस्ट्रेलिया में इसी समय खेले जाते हैं क्योंकि ऑस्ट्रेलिया में दिसंबर से गर्मी की शुरुआत हो जाती है, इस समय वहाँ पर कड़ाके की गर्मी पड़ रही है, ठीक है। तो समरसेट को भी किसने जीत लिया है? राफेल नडाल ने। और ऑस्ट्रेलियन ओपन का जो मेन सिंगल्स है वो खिताब भी राफेल नडाल ने ही जीता है इस साल।
और ये तस्वीर आप देख सकते हैं, रोहन बोपन्ना रामकुमार रामनाथन की जोड़ी ने जीता है टाटा ओपन और ये फोटो ट्विटर से लिया गया है। दुनिया का सबसे बड़ा टीकाकरण अभियान इंद्रधनुष 4.0 को किसने लॉन्च किया है? तो भारत में एक बहुत बड़ा टीकाकरण टीकाकरण अभियान इंद्रधनुष के नाम से लाया जाता है, जो कि 2014 में स्टार्ट हुआ था। अब इसका चौथा संस्करण है और इसको लॉन्च किया गया है भारत के जो केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हैं मनसुख मंडाविया के द्वारा। तो ये तस्वीर आप यहाँ पर देख सकते हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय की ओर से जारी एक बयान के अनुसार I am I four point zero में तीन दौर होंगे और इसे 33 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में 416 जिलों में कराया किया जाएगा, मतलब इसको लागू किया जाएगा। इंद्रधनुष टीकाकरण की शुरुआत हुई थी 2014 में, याद रखना। उद्देश्य था दो वर्ष तक के बच्चे और महिलाओं का संपूर्ण टीकाकरण करना। एशियन फुटबॉल कन्फेडरेशन महिला एशिया कप 2022 का खिताब किस देश ने जीता है? एशियन फुटबॉल कन्फेडरेशन महिला एशिया कप 2022 का खिताब जीत लिया किसने? फ्रेंड्स, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि चाइना ने। तो चाइना ने किसको हराया? दक्षिण कोरिया की टीम को तीन दो से। आयोजन कहां पर हुआ? भारत में। संस्करण रहा इसका 2022 में बीसवां। एशियन फुटबॉल कन्फेडरेशन की स्थापना हुई थी सात मई उन्नीस सौ चौवन। मुख्यालय मिलेगा आपको मलेशिया के कुआलालंपुर में और वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? Salman bin Ibrahim Al Khalifa. Salman bin Ibrahim Al Khalifa. Covid nineteen DNA vaccine लगाने वाला पहला देश कौन बना है? कोविड नाइन्टीन डीएनए वैक्सीन लगाने वाला जो पहला देश बना है, सौभाग्य की बात है कि यह देश बना है हमारा प्यारा भारत। तो सही जवाब इसका ऑप्शन डी है। जायको डी नाम का ये इंजेक्शन है और ये एक प्लास्मिड डीएनए वैक्सीन है, यानी कि इसमें दर्द बिल्कुल नहीं होगा। ये 28 दिन और 56 दिन के अंतराल पर लगाया जाएगा और इसे किसने बनाया है? जायडस कैडिला ने, जिसका मुख्यालय अहमदाबाद में है। और ये जो इंजेक्शन होगा, ये जो वैक्सीन है, ये 66% जो है वो प्रभावी है। केंद्र सरकार द्वारा किस राज्य में 4000 दूरसंचार टावर स्थापित करने का निर्णय लिया गया है? सही जवाब ऑप्शन ए है, यानी कि ओडिशा। देखिए फ्रेंड्स, ओडिशा के 6000 गांव में अभी भी मोबाइल नेटवर्क नहीं आता है और इसीलिए 3933 टावर ओडिशा में लगाए जाएंगे। और इस कार्य के लिए जो बजट पेश हुआ था, बजट, केंद्रीय बजट, उसमें ओडिशा के लिए 9733 करोड़ रुपए का आवंटन किया गया है। वर्तमान में हमारे जो सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री हैं कौन है? अश्विनी वैष्णव हैं। मुख्यमंत्री कौन है उड़ीसा के? नवीन पटनायक। और राज्यपाल हैं गणेशी लाल जी।
तो फ्रेंड्स ये थे आज के टॉप टेन Current Affairs. अब बारी है कल के प्रश्न की। कल प्रश्न आपसे ये पूछा गया था कि हाल ही में किस आईआईटी ने विकलांग व्यक्तियों के लिए भारत का पहला एआई आधारित जॉब प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? तो इसका उत्तर है आईआईटी हैदराबाद। और अब आज का प्रश्न देखिए फ्रेंड्स, वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज़ आप इसे लाइक भी किया करें और अपने दोस्तों के बीच इसे शेयर भी किया करें। रोज मात्र 10 से 15 मिनट देकर आप अपने स्ट्रेटेजी के और Current Affairs को काफ़ी इंप्रूव कर सकते हैं, इसलिए प्लीज़ डेली समय निकाला करें। और अगर इसका आप Audio Revision चाहते हैं तब वीडियो का डिस्क्रिप्शन आप चेक कर लेना, वहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा और वहाँ पर आप Audio Revision इसका कर सकते हैं। Thank you so much, have a great day, जय हिंद।